आज का सब्जिक्ट है फाइनांसियल मैनेजमेंट ये आपको नहीं पढ़ना था 11, 12 या भी कॉम में आप जब MBA करेंगे तो पढ़ेंगे 2nd समस्टर में या CA करेंगे तो पढ़ेंगे IPCC में M.com करेंगे तो आप वहां पढ़ेंगे मतलब ये एडवांस लेवल पोर्शन है फाइनांसियल मैनेजमेंट इससे हम कहते हैं कॉमर्स का भिश्पितामा भी और मेरे हिसाब से अकाउंट्स यहीं पे जाकर इंड होता है और आपको शायद ये पता नहीं होगा शायद ये जो सब्जेक्ट हैं ये मेरा सबसे वीक हुआ करता था लेकिन हम दो से तीन दिनों में इसको अपने कंट्रोल में कर लिए कैसे ये ट्रिक आपको देंगे समय के साथ ये सब्जेक्ट है क्या किसे कहते हैं फाननसेल मनेजमेंट ये समझी आप एक छोटे से एक्जामपल के थरू जर्नल आप नाम सुने होंगे लेजर ट्राइल बालेंस ये तीनों ही पार्ट आप बुक किपिंग कहलाता है बुक किपिंग में आता है जर्नल लेजर और ट्राइल बालेंस ट्रेडिंग अकॉंट, प्रॉफिट और लॉस अकॉंट और बारंस शीट ये तीनों ही अकॉंटिंसी का पार्ट है आप ऐसे भी कह सकते हैं जहां बुक किपिंग एंड होता है वहां से शुरू होता है अकॉंटिंसी और जहां अकॉंटिंसी एंड होगा वहां से स्टार्ट होगा अकॉंटिंग जिसमें आपका भी फंड फ्लो स्टेट्मेंट, कैश फ्लो स्टेट्मेंट, अकॉंटिंग रेशियो पढ़े होंगे और जहाँ पर end होता है management accounting वहीं से शुरू होता है financial management तो sequence कुछ ऐसा रहा जहाँ bookkeeping end होगा वहाँ से accountancy शुरू होगा और जहाँ पर accountancy end होगा वहाँ से शुरू होता है management accounting और जहाँ पर यह end होगा वहाँ से ही शुरू होगा financial management अब एक बात आपको समझाएं चाहे business का shape soul, proprietorship business का हो या फिर कोई partnership firm हो या फिर कोई company हो क्या हर business को fund का requirement होता है या नहीं हर business को fund का requirement होता है चाहे वो soul, proprietorship business हो या partnership firm हो या फिर कोई company हो सबों को fund चाहिए आप जो पढ़े हैं BBA या become part 3 में जिसका नाम है management accounting पढ़े थे ना fund flow, cash flow accounting ratio ये आपको सिखाता है ये आपको सिखाता है बिजनस में कहां कहां से fund generate हो सकता है आपको सिखाता है बिजनस में fund कहां कहां से generate हो सकता है Through equity shares, through preference shares, debentures, bonds या फिर किसी financial institutions से और इस fund का हम लोग uses कहां कहां कर सकते हैं ये हमें सिखाता है management accounting fund कहां से generate हो और fund का use कहां पर हो ये सिखाता है management accounting तो fund कहां कहां से generate हो सकते हैं, कौन-कौन से उसके hits हैं, resources कौन-कौन से हैं ये आपको explain करेगा management accounting लेकिन इन सारे source of fund में से हम किस्से अपने capital को raise करें हम किस्से अपने fund को raise करें ये सिखाता है financial management repeat कर रहे हैं इस पार्ट को important पार्ट है ये आप जो अब तक पढ़े हैं या कभी पढ़ेंगे fund flow, cash flow accounting ratio जो पढ़े थे ये सारे chapters किसके हैं और ये क्या सिखा है आपको business में fund कहां कहां से generate हो सकता है equity share से, preference share से, diventure से, bond से या फिर किसी bank से as a loan लेकिन इन सारे resources में से कौन सा resource सबसे better है हमें किसे fund को raise करना चाहिए ये जो decision making होगा इसी का नाम है financial management एक छोटा से example आपको दे हम जिसे के बाद बिल्कुल साफ हो जागा हमें पट्टा में एक movie देखनी है और हमने आप से कहा जरा पता कीजिए किस cinema hall में कौन सी movie लगी हुई है आप गएं पता करके आएं किस cinema hall में किस time में कौन सी movie लगी हुई है आपका काम खतम हो गया क्योंकि आपका काम क्या था आपका job क्या था ये पता करना किस cinema hall में कौन सी movie लगी हुई है लेकिन इन सारे movies में से हमें कौन सा movie देखना चाहिए ये decision आपका होगा यह decision मेरा होगा आपने तो हमें disclose किया इस cinema hall में यह movie लगी है और आपका role वहीं पर खतम हो गया लेकिन इन सारे movies में से कौन सा movie हमें देखना चाहिए यह decision तो बिलकुल मेरा ही होगा ठीक वैसे ही जो management accounting है उसका काम यह है fund generate हो सकता है equity share से preference share से debenture से, bond से या फिर किसी financial institution से उन्होंने तो सारे source of fund आपके सामने रख दिया लेकिन इन सारे sources में से किस से हम अपने business के capital को rage करें यह जो decision है यही है financial management समझ रहे हैं आप सभी यह जो decision making होगा इसी को कहते है financial management यही है